हेलो फ्रेंड्स, आज का पहला आइडियम है दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, यानी कि नंबर एट है, sorry, fight to finish. Fight to the finish का मतलब है फाइट टू द एंड, अंत तक फाइट करते रहना। दोस्तों यहां तो मैं जानता हूं, आप भी जानते हैं, मेरा एक फेवरेट सा कोट है जो मैं हमेशा कहते रहता हूं दोस्तों, to win the race you have to be in the race. अगर आपको रेस जीतना है तो बने रहना पड़ेगा। दोस्तों ये बहुत ज्यादा जरूरी है। हेयर एंड टॉर्टोइज की कहानी शायद नई नहीं है, बचपन से खरगोश और कछुए की कहानी आपको पता है कि खरगोश जो सो गया था, कछुआ लगातार बना रहा था। इंपॉर्टेंट ये है दोस्तों, आपने बहुत सारे ख्वाब देखे होंगे, आपने, आपके परिवार वालों ने, आपके माता पिता ने, भाइयों ने, बहनों ने, सभी ने ऐसा एक ख्वाब सोचा होगा कि दोस्तों आपको एक बहुत बहुत ही ब्राइट, बहुत ही बढ़िया फ्यूचर तैयार करना है, एक ऐसा प्यारा करियर तैयार करना है आपको और आगे बढ़ते चले जाना है दोस्तों। लेकिन उसके लिए बहुत जरूरी है fight to the end. Fight to the end या फाइट टू द फिनिश का मतलब है Indian army has vote to fight to the finish. जब तक जीतेंगे नहीं, जब तक हार मानेंगे नहीं, जब तक जीतेंगे नहीं, जब तक रुकेंगे नहीं, लगातार लड़ते चले जाएंगे, लड़ते चले जाएंगे जब तक हम सामने वाले को घुटने ना टिका दें। दोस्तों मैं यही कहना चाहूंगा कि लगातार चलते चले जाइए, चलते चले जाइए और चलते चले जाइए। ये कह रहा है and turn every intruder out of Indian territory. Indian territory यानी भारतीय इलाके से जब तक खदेड़ के बाहर नहीं निकालेंगे आतंकवादी को, बाहर नहीं छोड़ के आ जाएंगे। इंट्रूडर एक नया वर्ड दोस्तों यहां पे आपने देखा, घुसपैठिया, ये वर्ड आपके लिए शायद हिंदी में नया नहीं है। घुसपैठियों को जब तक इस इंडियन इलाके से बाहर नहीं छोड़ देंगे, जब तक वो रुकेंगे नहीं, थकेंगे नहीं, लगातार चलते जाएंगे। और वही काम आपको भी करना है दोस्तों। ये जो इंडियन आर्मी है ना, उसको सैल्यूट है। ये इंडियन आर्मी आपको एक बहुत सिंपल सा मैसेज दे रही है कि आप किसी इंडियन आर्मी से कम नहीं है। आप अपने करियर के लिए तैयार हो जाइए, अपने करियर को बनाइए और लगातार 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 पढ़ते चले जाइए। मैं जब तक दम नहीं लूंगा, जब तक इस किताब को पूरा ना करूंगा, यानी I will fight to the finish. Hello friends, स्वागत है आपका DigitalTyari चैनल पे। मैं Shreyansh Kothari, objective general English by SP Bakshi की किताब जो लगातार चलाए जा रहे हैं दोस्तों, हम लोग कोशिश कर रहे हैं, हमारी टीम लगातार हमारे साथ बनी है। हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स हो चुके थे हमारे, शायद जब आप देखें तो हो सकता है कि ये बहुत आगे बढ़ चुका हो, बट एक चीज जरूर है दोस्तों, लगातार लगातार लगातार, that is the most important keyword. कोई काम आप शुरू करें जब तक वो खत्म ना हो, फाइट टू द फिनिश, जब तक फिनिश ना हो तब तक फाइट करते रहे।
अगले इडियम पे जाने से पहले दोस्तों क्या करते हैं हम, आज की मिठाई खाते हैं। बहुत ही प्यारा एक शब्द आज आया है, कॉरोस्केटिंग। कॉरोस्केटिंग का मतलब है marked by harshly abusive criticism. Negative सा वर्ड लग रहा है, एडजेक्टिव है एक तरह के। एडजेक्टिव का मतलब है आप किसी चीज का विशेषण दे रहे हैं। The judgment amounted to a coruscating attack on the intelligent design case. कोई इंटेलिजेंट डिजाइन केस पर बहुत ही हार्श कटाक्ष जिसे हम कह सकते हैं, टॉन्ट जिसे हम कह सकते हैं, एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म हम कह सकते हैं, मतलब एब्यूसिव यानी कि गाली गलोच करते हुए तकातक का, स्कैथिंग इसे कह सकते हैं, विट्यूपरेटिव कह सकते हैं, ऐसे कुछ वर्ड्स है। बहुत ज्यादा क्रिटिकल अगर आपने उस पर कमेंट पास किए हैं तो उसे कहते हैं कॉरोस्केटिंग कमेंट्स। लेकिन साथ ही साथ दोस्तों एक और वर्ड बताऊंगा, इसी कॉरोस्केट का पॉजिटिव मीनिंग निकल के आ रहा है जब वो वर्ब बन रहा है क्रिया के रूप में। रिफ्लेक्ट ब्राइटली, अरे भैया कोई चीज एकदम चमचमाती है, चमचमाती हुई कोई चीज जो लाइट को रिफ्लेक्ट कर दे, चमचमाता हुआ, आपने देखा होगा कई लोग ड्रेसेस पहनते हैं एकदम चमचमाती, उसे कहते हैं कॉरुस्केट। दोस्तों ग्लिस्टर करना, सिंटिलेट करना, स्पार्कल करना, unquarried marble coruscate on the hill side. Simple सी बात है, ऐसा वो मार्बल है जो चमकता रहता है, बिजली पड़ती है, लाइट पड़ती है, या यूं कह दे सनलाइट पड़ती है और एकदम चमचमा उठता है, ऐसा ये कहना चाह रहा है। दूसरा मीनिंग भी ऐसा ही कुछ है दोस्तों, बी लाइवली, ब्रिलियंट और एग्जिबिट वर्चुअसली, कुल मिला वर्चुअसिटी, कुल मिला के बहुत ज्यादा ब्राइटली इंटेलिजेंट पर्सन के लिए कहते हैं कॉरुस्केट कर रहा है। कुल मिला के बहुत ब्राइट है, लाइवली है, हमेशा लाइवली है, रोता धोता सा नहीं है, बोलता बोलता सा है, उसे कहते हैं जॉली नेचर का है, उसको कहते हैं कॉरुस्केट कह रहे हैं। His playing coruscated throughout the concert hall, इतना शानदार उसका परफॉर्मेंस था कि कंसर्ट पूरा लाइवली हो चुका था, कॉरुस्केट कर चुका था उस पूरे हॉल को। तो यहां एक नया वर्ड हमने सीखा दोस्तों। मैं एक चाहूंगा बात सिंपल सी, कमेंट बॉक्स आपके पास में है और आप उसमें टाइप कर सकते हैं, तो जरूर coruscating as adjective, coruscate as a verb, आपको जरूर एक सेंटेंस बनाना चाहिए, तभी आप एक्चुअली आत्मसात कर पाएंगे। ये वर्ड पढ़ना एक बात है दोस्तों, डिक्शनरी आपके पास भी, आप बहुत सारे वर्ड्स पढ़ सकते थे। पहला तो मैंने आपको इस वर्ड को समझाया with example, with extra words, और दूसरा आप उसको अपने सेंटेंसेस में, अपने द्वारा बनाए गए वाक्यों में क्या उसे डाल पा रहे हैं, क्या उसे ढाल पा रहे हैं, अगर हाँ तो मजा ही आ जाएगा। चलिए बहुत ज्यादा बातें हो चली हैं, आगे चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट इडियम पे। नेक्स्ट है इडियम नंबर नाइन, जो मैंने पहले गलती से एट को बोल दिया था। फ्यू एंड फार बिटवीन का मतलब है वेरी रेयर, बहुत ही बहुत ही मुश्किल से ऐसा होता है, बहुत ही रेयर होता है, बहुत ही कम बार ऐसा होता है, उसे कहते हैं very rare. His visits to his home, उसके घर पे उसके विजिट, यानी वो घर पे जाने वाला जो है, होम नहीं दोस्तों, home town are few and far between. भैया वो होम टाउन जा ही नहीं पाता है, बहुत रेयर जाता है, न के बराबर अपीयरेंस होती है, उसे कहते हैं because of his expanding business. भैया एक्सपैंड कर रहा है बिजनेस, बिजनेस आगे बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, तो जो बिजनेस बढ़ते जा रहा है इस कारण से वो अपने गृह क्षेत्र में, अपने होम टाउन में नहीं जा पा रहा है, ऐसा ये कहना चाह रहा है। सो वो जो नहीं जा पा रहा है, जो बहुत कम जा पा रहा है, उसे कहते हैं few and far between. Few and far between, few and far between का मीनिंग समझिए, बहुत कम है, फ्यू का मतलब बहुत कम है, और उन दोनों के बीच में भी दूरी ज्यादा है। इसको ऐसे समझाऊं मैं शायद बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा आपको। फ्यू एंड फार बिटवीन का मतलब है भैया ये मान लीजिए एक टाइम लाइन है, तो एक और ये, पहली बात तो इस पूरी लाइन में बहुत ही कम है, पूरी लाइन में केवल दो हैं और उनके बीच में भी दूरी है, यानी वेरी रेयर है, बहुत ही कम है, समय में भी कम है और फ्रीक्वेंसी में भी कम है। वापस समझिएगा, एक तो टाइम भी बहुत कम, मतलब बहुत दूर दूर आ रहा है और फ्रीक्वेंसी बहुत ही कम है, उसे कहते हैं हम very far and few between, few and far between. चलो दोस्तों आगे लिए चलता हूं अगले इडियम पे। अगला idiom, idiom number 10, flog a dead horse. कई सारे लोगों का ये काम होता है दोस्तों, फ्लॉग अ डेड हॉर्स करते रहते हैं। क्या मतलब है? मतलब बहुत सिंपल है, मतलब बहुत साफ है, गड़े मुर्दे उखाड़ना, उसे कहते हैं फ्लॉग अ डेड हॉर्स। जो डेड हॉर्स है, जो मरा हुआ घोड़ा है, उसको आगे लेके आना, यानी गड़े मुर्दे उखाड़ना। To revive interest in the old matters, अरे भैया पुराना मैटर है, चला गया है, बंद हो गया है, उसको वापस से लेके आने की क्या जरूरत है, पुराने मुद्दे पे पुनः लड़ाई करने की क्या बात है, ये कहना चाह रहा है flog a dead horse. Example के तौर पे the rivals always flog a dead horse to insult their enemies. भैया जो राइवल्स होते हैं, जो आपके प्रतिद्वंदी होते हैं, वो दुश्मनों को परेशान करने के लिए, ट्रबल करने के लिए, कंफ्यूज करने के लिए, बिना मतलब की बात को बढ़ाने के लिए, या यूं समझ लें आप एक्चुअली कोई मुद्दा नहीं है तो फिर क्या करते हैं, पुराने मुद्दे को लेके आते हैं, गड़े मुर्दे उखाड़ते हैं। Flog a dead horse, dead यानी मरा हुआ, तो गड़े मुर्दे उखाड़ना, ऐसे याद रह सकता है दोस्तों आपको। फूल्स एरांड, फूल्स एरांड का मतलब है useless undertaking. His visit to the States to earn money proved to be fool's errand. Fool वैसे होता है मूर्ख, एरर यानी एरांड, एरांड यानी गलत, गलती यानी कि मूर्ख था, गलती कर दी उसने, यूजलेस एफर्ट कर दिया, बिना मतलब का प्रयास किया, प्रयास किया जो काम ना आया, प्रयास किया जो बिल्कुल व्यर्थ निकला, उसे कहते हैं फूल्स एरांड। यहां पे लिखा है his visit to the States, वो जो स्टेट्स गया था, यूएसए गया था अर्न मनी यानी पैसा कमाने के लिए, वो एक्चुअली क्या साबित हुआ, फूल्स एरांड साबित हुआ, ये कहना चाह रहा है, यानी कि मूर्खों की गलती साबित हुई, ऐसा ये कहना चाह रहा है।
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं बारह नंबर पे, fall foul of. Fall foul of का मतलब है लड़ाई करना, झगड़ा करना, बिना मतलब के झगड़े करने के लिए वर्ड आता है फॉल फाउल ऑफ। क्या मतलब है? They were once bosom friends. Bosom friends क्या होते हैं दोस्तों? बोजोम यानी घनिष्ठ मित्र, पास्ट फ्रेंड, बेस्ट फ्रेंड, आपने सुना होगा बोजोम फ्रेंड, यानी कि कुल मिला के घनिष्ठ मित्र जिन्हें कहते हैं, बहुत ही करीबी दोस्त कहते हैं उन्हें। But now they have fallen foul of each other. झगड़ा हो गया है मेरे भाई, लड़ाई हो गई है उनकी आपस में, डिशुम डिशुम हो गई है। तो किसी प्रकार की लड़ाई हो जाने के लिए आता है फॉल फाउल ऑफ। आज का आखिरी इडियम है दोस्तों fly off the handle. Fly off the handle का मतलब है टू लूज वंस टेम्पर। भैया किसी प्रकार से गुस्सा हो जाना, गर्म हो जाना, गुस्सा हो जाना। When his father questioned him, जब उसके पिता ने कोई क्वेश्चन किया अबाउट द मनी, मनी के बारे में, he flew off the handle. उसने क्या किया, उसने उसने फिर लड़ाई कर ली भाई। तो कुल मिला के गुस्सा हो गया, गर्म हो गया। अरे उसके पापा ने इतना ही तो पूछा था भैया पैसे का क्या हुआ, तुमको पिछली बार जो पैसे दिए थे इस बार फिर से पैसे मांग रहे हो। सो पैसों की बात आते ही वो flew fly flew off the handle का मतलब है, फ्लाई ऑफ द हैंडल का मतलब है लूज वंस टेम्पर, गुस्सा हो जाना, बिना बात का गुस्सा होना, इसको कहते हैं फ्लाई ऑफ द हैंडल. दोस्तों यहां आज की इडियम की क्लास समाप्त होती है, आज के इडियम समाप्त होते हैं। कल यानी कि अगले वीडियो में पुनः मिलेंगे आपको अगले कुछ इडियम्स के साथ। लगातार बने रहिए, आप हमारा साथ दीजिए, हम आपके साथ लगातार बने हैं। Thank you and take care.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.